हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? सबसे पहले कंग्रेचुलेशन आप सभी को, आप सभी के पेरेंट्स को C S double T pass करने पर। अब सबसे पहले जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात करेंगे कि जो C S double T pass करने के बाद आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन चल रहे होंगे कि अब हमें क्या करना चाहिए, है ना, कब आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, कैसे करवाना है, फीस क्या होगी, है ना, कब प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए, कब बेस्ट रहेगा, एक ग्रुप देना बेहतर रहेगा या दो ग्रुप देने चाहिए, दिसंबर 23 में देना चाहिए या जून 24 में देने चाहिए, है ना, और न्यू सिलेबस ओल्ड सिलेबस का क्या चक्कर है, है ना। तो ये सभी क्वेश्चन इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। मेरा नाम है बच्चों C A C S Sandeep Arora और आज मैं आपके साथ कंप्लीट नए सिलेबस के अकॉर्डिंगली जो नया सिलेबस हमारा 2022 है उसके बारे में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ ए टू जेड, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, सबसे पहले सबसे पहले आपको बताऊंगा हमारी KCC tutorial पे आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे आपको 7500 में सिंगल ग्रुप आपको अवेलेबल हो जाएगा और अगर आप हार्ड कॉपी बुक्स लेना चाहते हो तो 9000 रुपीज़ में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। और बोथ ग्रुप और भी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। डायरेक्टली आप लिंक लिंक पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं। बहुत ही हाई क्वालिटी Video Lectures है, लेटेस्ट रिकॉर्डिंग है, as per the new syllabus है, as per the new study material है ICSI का, ठीक है। तो मौका मत गवाइएगा, ठीक है। और सबसे पहले बात हम बात करेंगे, सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात होती है, जो एक्चुअली में हम लोग, मैं बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर आप सबसे पहले वाली बात सबसे बाद में करते हो कि कब हमें स्टडी स्टार्ट करनी चाहिए, when we should start study. अब देखिए सबसे बड़ी बात, अब हमें सपोज कीजिए अगर आप दिसंबर 23 में देना चाहते हैं, दिसंबर 23 में ही देने चाहिए आपको, क्योंकि बहुत ही सफिशिएंट टाइम अवेलेबल है आपके पास। अब मान के चलिए ना, मई का हाफ निकल गया हुआ है, आधा महीना मई मई का है, ठीक है। अगर मई को आप पूरा ले लेते हैं जिस मंथ्स और दिसंबर को इग्नोर कर देंगे, तो आप मान के चलिए आपके पास मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 7 मंथ हैं आपके पास, 7 मंथ्स हैं। अगर आप, ठीक है, अगर आप एक ग्रुप देना चाहते हैं, अगर आप सिंगल ग्रुप देना चाहते हैं तो मैं आपको ग्रुप 1 के लिए सजेस्ट करूंगा, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन आपके पास है बोथ ग्रुप। जो बच्चे, मैं आपको बिल्कुल फेयर सजेशन दूंगा, स्टडी आपको आज से ही शुरू करनी चाहिए, क्योंकि जितना डिले, अब बच्चे बहुत सारे बहुत बड़ी बेवकूफ़ियाँ करते हैं कि डिले पे डिले, डिले पे डिले करते रहते हैं कि सर हम दिसंबर में दे देंगे, महीना अभी ये चल रहा है, अभी वो चल रहा है। जितना आप डिले करोगे एग्ज़ाम को, स्टडी को, उतना ज़्यादा आप मान के चलिए उतने आप कसूरवार होगे उतने नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स के लिए। किसी को भी पूछ लेना।
एग्जीक्यूटिव में ज़्यादा अटैम्प्ट का एक ही कारण होता है, बच्चे डिले करते रहते हैं, डिले करते रहते हैं, डिले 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 की वजह से बहुत ज़्यादा एक्चुअली में नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट लग जाती हैं, जिसकी वजह से आप मान के चलिए, आपको भी पता है कि जितना ज़्यादा अटैम्प्ट्स आपकी लगी होंगी उतनी ज़्यादा अगर जॉब में आपकी जो वैल्यू है वो कम होती जाएगी, ठीक है ना। प्रैक्टिस में आपको पता है अगर आप प्रैक्टिस करते हो सी एस की, उसमें तो नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स की कोई मायने नहीं रखता, है ना, वो आप कीमत आपकी चुकानी पड़ती है उसके लिए, ठीक है। मॉनेटरी टर्म में आप इनडायरेक्टली आपको कीमत चुकानी ही पड़ती है, ठीक है, वो आप समझो या ना समझो। पर मैं एक चीज़ आपको कहना चाहूँगा कि आपको जल्द से जल्द, जल्द से जल्द स्टार्ट स्टडी करना चाहिए, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात, पहले एमसीक्यू सब्जेक्ट हुआ करते थे, फिर भी थोड़ा सा आप उसको लूजली कर सकते थे, पर आपको बहुत सही तरीके से आपको फेयर वे में प्रैक्टिस यहाँ पर चाहिए नए सिलेबस में, ठीक है ना। पहले जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हुआ करते थे उसमें छोटे छोटे क्वेश्चन आते थे, अब आपको रिटर्न आने हैं, प्रॉपरली फुल फ्लेज क्वेश्चंस आने हैं, प्रैक्टिस बहुत अच्छे से चाहिए आपको, बहुत डिटेल में प्रैक्टिस चाहिए आपको, ठीक है ना। इसलिए आपको सही समय पर जल्द से जल्द आपको विद इन ए वीक, इसी वीक के अंदर अंदर आपको स्टडी प्रॉपर स्केड्यूल बना के स्टार्ट करनी चाहिए, ठीक है ना। Immediately immediately we should start the study, ठीक है जी, एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्द से जल्द कर सकते हो इसको बिल्कुल डिले मत करो, नहीं तो आप खुद इस चीज़ के जिम्मेदार होगे। नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स आपकी बढ़ती जाएंगी, फेल पे फेल होते जाओगे, क्योंकि आपको भी पता है पहली कहते हैं ना first impression is the last impression. आप खुद आपका अगर पहली अटैम्प्ट में अगर आपका एक ग्रुप निकल गया तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहीं और होता है, है ना। अगर पहली अटैम्प्ट में ही बंदा वो कहता है कि दिसंबर में दे देंगे, है ना, नालायक बच्चों वाली हरकतें बिल्कुल मत करो, क्योंकि एक्चुअली में एक जो कहते हैं ना, नालायक बच्चा जो होता है, नखिद्ध बच्चा जो होता है, पंजाबी लैंग्वेज में हमारी बोलते हैं, तो वो एक्चुअली में डिले ही डिले करता रहता है। वो जून में सर दे दें, सर दिसंबर में दे दें, बस वो टाइम पास कर रहा है, वो एक्चुअली में वो उसको आगे से आगे पोस्टपोन करी जा रहा है, ठीक है ना। आप अपनी सक्सेस को पोस्टपोन करी जा रहे हो, पोस्टपोन नहीं कर रहे, एक्चुअली में पोस्टपोन कर करके कर करके उसका गला घोट रहे हो। इसलिए इमीडिएटली आपको स्टडी स्टार्ट कर देना चाहिए। स्केड्यूल बनाइए, एक घंटा दो घंटा जितना दे सकते हैं शुरू कीजिए। जितना जल्दी स्टडी स्टार्ट करोगे उतना जल्दी सिलेबस ख़त्म होगा और आगे आपके लिए बेहतर रहेगा, ठीक है। ग्रुप वन मैं आपको सिंगल ग्रुप की सजेशन दूंगा। अगर आप जॉब करते हैं या फिर आप कॉलेज जाते हैं फिर आप सिंगल ग्रुप ही दीजिए। अदरवाइज़ अगर आप ना ही आप जॉब करते हैं ना ही आप कॉलेज आपका ख़त्म हो चुका है, ठीक है, या फिर कॉलेज जाने का इतना ज़्यादा कोई इशू नहीं होता, हफ्ते में एक आधी बार जाना पड़ता है, वो बच्चे बोथ ग्रुप भी बड़े आराम से दे सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन कब तक करवाना है? रजिस्ट्रेशन के लिए बच्चों अगर आप रजिस्ट्रेशन आपको पता है वन टाइम होता है, फाइव ईयर के लिए रजिस्ट्रेशन होता है। थर्टी फर्स्ट मई जो है वो लास्ट डेट होगी, थर्टी फर्स्ट मई जो है वो लास्ट डेट होगी आपकी।
दिसंबर के लिए, ठीक है, अगर आप बोथ ग्रुप देना चाहते हो, ठीक है। और थर्टी फर्स्ट जुलाई होगी, अगर आप एक ग्रुप देना चाहते हो तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपके पास समय है, आराम से रजिस्ट्रेशन करवाइए, है ना। मान लीजिए आपको फाइनेंशियल इशू है, अगर आप देना दिसंबर में एक ग्रुप ही चाहते हो तो आप इकतीस जुलाई तक जब मर्जी रजिस्ट्रेशन करवा लो, ठीक है। क्लासेस वगैरह जहाँ से भी मान लीजिए हमारे से बाय करना चाहते हो या जिससे भी बाय करना चाहते हो, बाय करके आप अपनी स्टडी स्टार्ट कीजिए, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक का आपके पास टाइम होता है। तीसरी चीज़ ये हो गया रजिस्ट्रेशन की बात। फीस मैंने आपको, फीस आपकी कितनी होती है जी, टेन थाउजेंड वन हंड्रेड होती है, टेन थाउजेंड वन हंड्रेड है। इसी में हार्ड कॉपी बुक्स की फ़ीस भी इंक्लूड है, इसी में आपकी ओ डी ओ पी की फ़ीस भी इंक्लूड है, इसी के अंदर आपकी जो प्री एग्जामिनेशन टेस्ट है उसकी वन थाउजेंड फीस भी इंक्लूड है, उसी में आपकी बुक्स वगैरह सब कुछ आपको ऑटोमेटिकली विद इन ए मंथ आपको डिलीवर हो जाएंगी इंस्टीट्यूट की तरफ से, ठीक है जी। और प्रोसीजर क्या है, प्रोसीजर इसके लिए मैं आपको लिंक में वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा, मैंने अभी कुछ दिन पहले ही, ठीक है, जाके आप वहाँ से प्रोसीजर कंप्लीट लेटेस्ट देख सकते हैं किस तरीके से आप रजिस्टर करवा सकते हो। उसके बाद जो सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट्स कौन कौन से होने वाले हैं, सब्जेक्ट आपके ग्रुप वन में चार सब्जेक्ट हैं, ग्रुप वन में चार सब्जेक्ट हैं, ग्रुप टू में तीन सब्जेक्ट हैं। पहले मॉड्यूल बोला करते थे पुराने सिलेबस में, अब नए आपको, अब यहाँ पर न्यू सिलेबस एप्लीकेबल होगा आपको, ठीक है जी। अब आप ओल्ड सिलेबस की बात ही मत करिए, है ना, ओल्ड सिलेबस को भूल जाइए, आपको नया सिलेबस ही एप्लीकेबल होने वाला है। चार सब्जेक्ट हैं। पहला पहला पेपर है J I G L, jurisprudence interpretation and general law, ये सब्जेक्टिव है एक्चुअली में। चलिए मैं आपको बताता हूँ। दूसरा पेपर है आपका कंपनी लॉ एंड प्रैक्टिस। तीसरा पेपर है setting up of business, industrial and labour law, ठीक है। चौथा पेपर है corporate accounting and financial management, ठीक है जी। ये जो तीन पेपर हैं इनमें 80% प्लस 20% है, मतलब 80% सब्जेक्टिव होने वाला है, 20% एमसीक्यू बेस होने वाला है, ठीक है। और जो ग्रुप टू है इसमें capital security law and capital market, ठीक है। और छवें नंबर पे होने वाला है economic economic business and intellectual property laws, ठीक है जी। और सातवां होने वाला है टैक्स लॉ सब्जेक्ट, ठीक है जी। ये भी ऐसा ही है, ये सारे 80% सब्जेक्टिव हैं प्लस 20% एमसीक्यू बेस्ड होने वाले हैं, ठीक है जी। तीन घंटे का पेपर होने वाला है आपको, तीन घंटे का पेपर होने वाला है और सौ नंबर का पेपर होगा। पासिंग क्राइटेरिया आपको, पासिंग क्राइटेरिया आपके पास वही फोर्टी परसेंट और, है ना, on an average group one में आपको मिनिमम हर सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट और एग्रीगेट फिफ्टी परसेंट चाहिए ग्रुप को पास करने के लिए, ठीक है जी। उसके बाद अगर हम बात करें ODOP and pre examination test, ODOP आप आईसीएसआई से कांटेक्ट करके पता कर सकते हैं, जो भी आपकी नियरेस्ट ब्रांच है वहाँ से आप कांटेक्ट करके सारी इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं कि कौन सी डेट को वहाँ पे आप ईमेल डालिए, ठीक है। आप एक बार विजिट कीजिए, ब्रांच उससे नंबर आपसे पता कर लीजिए, ठीक है। आपको जो भी नियरेस्ट ब्रांच है आपकी वहाँ पे आप कांटेक्ट कीजिए, कॉल कीजिए, उनको ईमेल डालिए, तो आपको जल्द से जल्द, ईमेल सबसे बेस्ट वे होता है किसी को जेन्युइन वे में कांटेक्ट करने का, ठीक है, क्योंकि वो ऑफिशियल जो हैं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन जो ऐसी होती हैं तो वो, वो जो रिटर्न रिकॉर्ड है उसको बहुत अच्छे से जेन्युइन वे में लेते हैं। तो आप वहाँ पे जानिए कि कौन सी डेट को ओडीओपी होनी है, ना कि आप आप वेट कीजिए कि कब दिसंबर के एग्ज़ाम आएंगे, क्योंकि आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने से पहले पहले एग्ज़ाम फॉर्म आपको जो भरना पड़ेगा, एग्ज़ाम आप मान के चलिए आपको ओडीओपी फिर प्री एग्ज़ाम, ठीक है, ये दोगे फिर आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने को मिलेगा। एग्ज़ाम फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। एग्ज़ाम फॉर्म कब भरना है आपको? दिसंबर के लिए, आप मान के चलिए सितंबर 23 में, दिसंबर 23 के एग्ज़ाम देने के लिए सितंबर 2023 में आपको जो है एग्ज़ाम फॉर्म भरना होगा, ठीक है। एग्ज़ाम फॉर्म आपको सितंबर 23 में, कितनी फ़ीस होगी? बारह सौ रुपये एक ग्रुप की होगी, ठीक है जी। अगर बहुत ग्रुप है तो चौबीस सौ हो जाएगी। प्री एग्जामिनेशन टेस्ट क्या है, आपको एमसीक्यू इनके ऑनलाइन पैनल पे होते हैं, इसका भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो दे दूंगा कि कैसे जाके आप वेबसाइट पे दे सकते हैं रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद, ठीक है। ये आपको क्लियर करने होते हैं वही फोर्टी फिफ्टी परसेंट की कंडीशन के साथ, ठीक है। और आपको यहाँ पर कोई ये समझ के चलिए एग्ज़ाम में बैठने के लिए प्री कंडीशन है, तो ये प्री कंडीशन जब तक पूरी नहीं करोगे ओडीओपी की और प्री एग्जामिनेशन की, तब तक आपका एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं होगा। इसलिए कम से कम एक महीना पहले अगर आप टेंशन मुक्त लेके काम करना चाहते हो तो एक महीना पहले ही निपटा देना इस काम को, जो वेले काम है, है ना, फॉर्मेलिटीज़ वाले काम है, तो क्योंकि हमारा स्टडीज पे कोई अपना इम्पैक्ट नहीं डलना चाहिए, ठीक है। तो फिर एग्ज़ाम फॉर्म आपको सितंबर में भरना है, मैं आपको ये पहले ही चीज़ इन्फॉर्म कर रहा हूँ। तो ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत एक्चुअली में बाद में आपको परेशान करती हैं, पूरा पंद्रह दिन महीना ख़राब हो जाता है इन चीज़ों से, ठीक है। उसके बाद स्टडी बिल्कुल प्रॉपर जेन्युइन वे में करिए, टाइम दे के आपको कम से कम, है ना, कम से कम अगर आप सिंगल ग्रुप भी देना चाहते हो तो कम से कम डेली के आपके डेली के आपके चार घंटे ज़रूर निकलने चाहिए, मिनिमम फोर आवर्स। आप कहोगे सर फोर आवर्स कम नहीं है? सिंगल ग्रुप के लिए शुरुआत में पहले चार महीने आपके पास, कुल मिला के मैंने बताया आपको सात महीने हैं, चार महीने आराम से चार से पाँच घंटे, मिनिमम चार घंटे कह रहा हूँ, मैक्सिमम जितने दे सकते हो, ठीक है आप, ठीक है, जब उतनी जल्दी फ्री हो जाओगे तो कम से कम चार घंटे का स्केड्यूल बनाइए, बहुत अच्छे तरीके से जेन्युइन वे में पूरे सिलेबस को इम्प्लीमेंट करिए, ठीक है जी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है स्टडी में यहाँ पर रिवीजन, रिवाइज जितना ज़्यादा कर सकते हो, इतना पढ़ो कि रिवीजन कम से कम दो बार हो जाए। जितनी बार रिवीजन होगी उतनी बार आपका कॉन्फिडेंस, उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। इसलिए मैक्सिमम से मैक्सिमम रिवीजन करिए, ठीक है। जल्दी से जल्दी सिलेबस ख़त्म होने का यही फ़ायदा होता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों। जो हमारे चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और सबसे बड़ी बात, जैसे मैंने आपको बताया, बहुत ही लिमिटेड पीरियड के लिए ऑफर चल रहा है, आपको सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में सिंगल ग्रुप आपको अवेलेबल हो जाएगा हमारी KCC tutorials की वेबसाइट पर। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली लिंक पे जाके बाय कर सकते हैं। और एक कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया होगा, उससे भी आप बाय कर सकते हैं, बुक कर सकते हैं क्लासेस। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू, गुड बाय।